तो क्वेश्चन है, for transistor action which of the following statements is correct. तो ट्रांजिस्टर के लिए कौन सा जो स्टेटमेंट है वो आ, सही है? ये नीट की 2020 की प्रॉब्लम है और ये क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में हमारे पास है। तो हम लोग डिस्कस करते हैं। आ, ये ट्रांजिस्टर से संबंधित क्वेश्चन है और क्या इसके अंदर पूछा गया है। तो ट्रांजिस्टर की कुछ खास प्रॉपर्टीज होती हैं और मैंने ये देखा भी है कि इससे ट्रांजिस्टर संबंधित इस तरह का क्वेश्चंस कई कॉम्पिटिशन्स में, चाहे वो इलेवेंथ हो, ट्वेल्थ हो, बीएससी हो या पॉलिटेक्निक के क्लासेस हैं, नीट की कॉम्पिटिशन्स हैं, तो वहां पर मैंने कई बार ये क्वेश्चंस को देखा है। तो ये क्वेश्चंस ट्रांजिस्टर से दो तीन प्रॉपर्टी के ऊपर हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। वे कौन कौन सी प्रॉपर्टी हैं? ये है कि जो हम ट्रांजिस्टर के अंदर कलेक्टर, बेस, एमीटर होते हैं उनके साइज पे कि किसका साइज कैसे कैसे होता है। और दूसरा क्वेश्चन क्या बनता है, उनके डोपिंग पे कि उनमें डोपिंग कैसी कैसी होती है। और ये जो साइज और डोपिंग है और बाइसिंग पे, तो ये क्वेश्चन दो तीन प्रॉपर्टी पे ज्यादातर पूछे जाते हैं। चलिए मैं थोड़ा सा इसको डिस्कस भी कर देता हूं कि ट्रांजिस्टर के अंदर बाइसिंग, साइज और या हम कहें कि जो डोपिंग का कंसंट्रेशन होता है उसमें कैसे कैसे उसमें होता है। तो इसमें क्या होता है कि जो हमारा ट्रांजिस्टर है, चाहे वो एनपीएन ट्रांजिस्टर हो चाहे पीएनपी ट्रांजिस्टर हो, तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा डायग्राम में बना के डिस्कस करूंगा। तो ये अगर इस तरह से ये बेस यहाँ पर ये मान लेते हैं पी टाइप सेमीकंडक्टर और ये एन टाइप सेमीकंडक्टर और ये फिर से पी टाइप सेमीकंडक्टर, ये पीएनपी ट्रांजिस्टर है और ये बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर भी हम इसको कहते हैं। और क्योंकि इसमें जो जो चार्ज कैरियर्स होते हैं वो इलेक्ट्रॉन और होल दोनों ही होते हैं, इसीलिए इसको बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर भी हम बोल देते हैं। यहाँ पर जो ये होता है इसको हम एमीटर बोलते हैं और एमीटर का जो साइज है वो कलेक्टर हम रखा जाता है और जो बेस है, ये बेस है उससे इसका साइज ज्यादा रखा जाता है और कलेक्टर का साइज इसमें सबसे ज्यादा होता है। एक ही क्वेश्चन बनता है यहाँ से, हमें ध्यान होना चाहिए। दूसरा डोपिंग का, जो एमीटर होता है वो हैवीली doped होता है, जो कलेक्टर होता है वो मॉडरेटली doped होता है और जो बेस होता है वो लाइटली doped होता है। एक ये क्वेश्चन है, से हमें ध्यान रखना चाहिए। एक है यहाँ पर जो हमारा ये साइज हो गया और एक डोपिंग हो गया, एक बाइसिंग का। जो एमीटर बेस जंक्शन होता है ये हमेशा फॉरवर्ड बाइसिंग पे होता है, ये हमें ध्यान रखना है। और जो बेस कलेक्टर रीजन होता है ये वाला, ये राइट जंक्शन जो होता है ये हमेशा रिवर्स बाइसिंग पे होता है। तो ये तीन पॉइंट हमें इसमें ध्यान होने चाहिए। अगर ट्रांजिस्टर की इतनी प्रॉपर्टी हमें पता है तो हम यहाँ पर इस क्वेश्चन को करने के लिए सक्षम होंगे। जैसे इस क्वेश्चन में पूछा गया है for transistor action which of the following statement is correct. पहला दिया गया है कि base, emitter and collector regions should have same doping concentrations, गलत है, डोपिंग कंसंट्रेशन अलग अलग होते हैं जैसा भी हमने डिस्कस किया है। Base, emitter and collector regions should have same size, no, same size नहीं होते हैं, अभी हमने डिस्कस किया अलग अलग होते हैं। Both emitter junction as well as the collector junction are forward bias, no, अभी हमने कहा था कि ये फॉरवर्ड बाइसिंग होता है और ये रिवर्स बाइसिंग होता है, तो ये भी गलत हो गया। चौथा देखते हैं, the base region must be very thin and lightly doped, ये बिल्कुल इसने सही स्टेटमेंट यहाँ पर कहा है और यही इसका आंसर यहाँ पर होगा कि जो बेस बेस बीच में जो होता है उसको बेस बोलते हैं। ये क्या होता है, this is the very thin, ये बहुत पतला साइज का थिन होता है एंड लाइटली doped भी होता है, तो यही इसका आंसर बनेगा। तो ट्रांजिस्टर से अगर हमें इतनी चीजें पता है तो हम इसका क्वेश्चंस करने में सक्षम होते हैं। तो I hope you enjoyed it, तो थैंक यू।